तो हेलो नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे मोहन मुठा एक्सपोर्ट प्राइवेट लिमिटेड कंपणी में जो नहीं वेकैंसी आई हुई है वो वेकैंसी कहां पे आई है किस एजेंट के पास आई है और भी पहले मैंने जो वीडियो डाले थी आप लोगों ने बहुत प्यार दिया और बहुत सारे सवाल भी किये तो मैं माफी चाहता हूं कि उन्हों सभी सवालों के जवाब मैं नहीं दे पाया आज एक एक करके सभी सवालों के जवाब दूँगा जिसमें आपने पूछा था कंपणी का रहना खाना सेलरी ओवर टैम और बहुत सारे सवाल थ गी और वहां पर जाके आपका डोलर बार बना दीया जाए ख pants अपका Overtime लगता है तो वो आपका MBR में आएगा जनी के माल दीव रुपिये में आएगा ठीक है दोस्तों और दूसरा Overtime के बारे में एक और जुरूरी बात बता दूं कि जो मेरे दोस्त रिटर्न है जैसे कतर उमान इन सब में से तो कतर उमान में क्या होता था कि Overtime हमें मिलता थ हमारी सेलरी का डेड़ गुना जस्वा मगर जहां पर दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है वहां पर आपको सेलरी के अकोर्डिंग ही Overtime दिया जाएगा वह भी कंपनी के किसी अपने ला के तहत तो दोस्तों मैं तो आपको यह कहना चाहता हूं कि आप Overtime को अपनी सेलरी में म जादा अच्छा रहेगा और अब बात करेंगे कंपनी के रहाइस के बारे में कंपनी की रहाइस नोन एसी आपको नहीं मिलेगा दोस्तों मगर मालदीव को मोसम है बहुत सही है इसलिए ज्यादा जूरूरत भी नहीं है तो पंखे से भी काम चल जाता है तो फिर आभी बात बताना चाहता हूं मैं आपको कि अगर मेरे भाई किसी का बहुत इंटर्वी पास हो जाता है और अगर उसका बिजनस वीजा निकलता है तो दोस्तों बिजनस वीजा में आप मत जाहिए बहुत ज्यादा सही रहेगा आप बोलिए कि हमें बर्ग परमट ही चाहिए तो आरपूर में चलेगी तो मैं आपको नमबर दे दूंगा लेंट कि बालों का भी और बात करके जा सकते हैं और हम दोस्तो एक और जरूरे बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं जुब अपने ड्रर और ओर उप्रेटरों के लिए है कि देखो अगर आपके पास इंडिया का औरिजनल लाइसेंस नहीं या तो आप इंटर्विय के लिए मत जाएं यह खास गुजारिस है अगर आपका एजन्ट आपको बोलता है नहीं मैं दूसरा को डूप्लिकेट एजन्ट डूप्लिकेट लाइसेंस लगा के आपको भेज कंपणी बहां से आपको भेज देगी वापस क्योंकि कंपणी चेक करती है लाइसेंस को और इंडिया की कंपणी है तो इंडिया लाइसेंस वो चेक कर लेती है तो इसलिए आप डूप्लिकेट लाइसेंस के उपर बिल्कुल भी ना आएं तो आप किसी और कंट्री का वीज जरूरी बात अगर कोई मेरे से सवाल पूछना चाहता है तो मैं अपना डिस्क्रिप्शन में अपनी इंस्टा आइड दे दूँगा आप मुझे आप चेक कर लीजिए और आप जरूरी बात एक और बताना चाहता हूं कि आप देखो आप को अपनी सेलरी में मत जोड़ना यह मेरी एक खास गुजारिस है आपकी जो सेलरी लग रही है जहां से बेसिक सेलरी आप उसी को देखकर ही अगर आपको सही लगता है कि इतने पैसे म अच्छा है आप जहीं से आप अपने आपको सही बठाकर आप फिर जाएं तो मिलते हैं दोस्तों फिर और किसी वीडियो में अगर कोई सवाल आपका रह गया हो तो आप मेरे को कमेंट करें नहीं तो मेरी इंस्टाइडी पे आप मुझे मैसेज करें तो नंबर मैं आपको